बजट रेंज में बेस्ट क्वालिटी के स्मार्ट वॉचेस ढूंढना एक डिफिकल्ट टास्क हो सकता है,
अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब।
क्योंकि मार्केट में ऑप्शंस तो बहुत अवेलेबल हैं, लेकिन सबसे बेस्ट स्मार्ट वॉच कौन सा है ये पता लगाना थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। लेकिन आपका टाइम सेव करने के लिए और आपका मेहनत से कमाया हुआ पैसा गलत जगह इन्वेस्ट ना हो, इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ इंडिया के तीन सबसे बेहतरीन स्मार्ट वॉचेस
मैं नहीं दिखाऊंगा।
जो आपको मिलते हैं सिर्फ पंद्रह सौ रुपये के नीचे।
भाई मजा आया।
वैसे कई सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखकर ये तीन स्मार्ट वॉचेस मैंने सिलेक्ट किए हैं, जैसे कि डिस्प्ले कितने इंचेस का है, कितने स्पोर्ट्स मोड्स मिलते हैं, ए आई वॉइस असिस्टेंट सपोर्ट वाला फीचर मिलता है या नहीं, S P O two monitoring, heart rate या स्लीप मॉनिटरिंग जैसे फीचर्स मिलते हैं या नहीं, चार्ज होने में स्मार्ट वॉच कितना समय लेती है और फुल चार्ज होने पर बैटरी लाइफ कितना देती है, हंड्रेड परसेंट वाटर प्रूफ है या नहीं, इनबिल्ट माइक या स्पीकर मिलता है या नहीं, और ब्रांड आपको वारंटी कितना प्रोवाइड करता है प्रत्येक स्मार्ट वॉच पर। सबसे इम्पॉर्टेंट बात तो मैंने कस्टमर रिव्यूज़ को पढ़कर इन तीन स्मार्ट वॉचेस का चयन किया है, जिससे कि आपके घर पर अच्छी क्वालिटी की स्मार्ट वॉच डिलीवर हो सके।
शाबाश बेटा, बहुत।
तो आइए उन तीनों भी स्मार्ट वॉचेस को हम जल्दी से चेक करते हैं। सो नंबर तीन पर मैंने रखा है Fire Boltt Ninja three smart watch को, जिसमें आपको वन पॉइंट सिक्स नाइन इंचेस का एच डी डिस्प्ले देखने को मिलता है with two forty by two eighty pixels resolutions. इसके अलावा इसमें आपको सिक्सटी स्पोर्ट्स मोड्स मिलते हैं और इसकी वाटर प्रूफ रेटिंग है I P sixty eight. I P sixty eight rating होने की वजह से ये smart watch hundred percent water proof है। इसे आप स्विमिंग के दौरान यूज़ कर सकते हैं और इसे आप भारी बारिश में भी यूज़ कर सकते हैं। इस स्मार्ट वॉच में आपको S P O two monitoring, heart rate monitoring, sleep monitoring, meditative breathing, step counter, calorie burn जैसे हेल्पफुल फीचर्स देखने को मिलते हैं। ब्रांड आपको इस स्मार्ट वॉच पर एक साल की वारंटी प्रोवाइड करता है। हंड्रेड परसेंट फुल चार्ज होने में ये स्मार्ट वॉच तीन घंटे लेता है और फुल चार्ज होने पर ये स्मार्ट वॉच आपको सेवन डेज की बैटरी लाइफ प्रोवाइड करता है विदाउट ब्लूटूथ कॉलिंग। और अगर आप ब्लूटूथ कॉलिंग करते हैं तो ये स्मार्ट वॉच आपको तीन से चार दिन की कंटिन्यूअस बैटरी लाइफ प्रोवाइड करता है। इसमें आपको फाइव पॉइंट वन ब्लूटूथ वर्जन देखने को मिलता है, जिसकी वजह से ये स्मार्ट वॉच हंड्रेड मीटर्स या फिर हंड्रेड मीटर्स तक की रेंज तक आपको रिलायबल कनेक्शन प्रोवाइड करता है। फोर पॉइंट फोर या इससे ज़्यादा के एंड्रॉयड डिवाइसेस और एट पॉइंट ज़ीरो या इससे ज़्यादा के आईओएस डिवाइसेस के लिए ये स्मार्ट वॉच एकदम कॉम्पिटेबल है। इसके साथ आपको यूज़र मैनुअल, मैग्नेटिक चार्जर और वारंटी कार्ड, ये तीन एक्सेसरीज मिलती हैं और ये स्मार्ट वॉच आपको तेरह सौ रुपये के आसपास मिलता है। लेकिन इसके कुछ ड्रॉबैक्स हैं जिसकी वजह से मैंने इसे अपनी लिस्ट में नंबर तीन पे रखा है। सबसे बड़ा मेजर ड्रॉबैक तो इसका ये है कि इसमें आपको इनबिल्ट स्पीकर और माइक नहीं मिलता है, जिसकी वजह से आप इस स्मार्ट वॉच के थ्रू कॉलिंग नहीं कर सकते हैं। इसमें आप सिर्फ कॉलिंग के कॉल नोटिफिकेशन रिसीव कर सकते हैं, कॉल को कनेक्ट, डिस्कनेक्ट या फिर म्यूट कर सकते हैं। और इसका दूसरा ड्रॉबैक यह है कि इसमें आपको A I voice assistant feature नहीं मिलता है। सो इन दो ड्रॉबैक्स की वजह से मैंने इसे अपनी लिस्ट में नंबर तीन पे रखा है। लेकिन ये स्मार्ट वॉच हमारी लिस्ट की सबसे सस्ती स्मार्ट वॉच है, इसलिए आप चाहें तो इसे डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। इसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो नंबर दो पर मैंने रखा है Fire Boltt Phoenix Pro smart watch को, जिसमें आपको वन पॉइंट थ्री नाइन इंचेस का एच डी डिस्प्ले देखने को मिलता है with two forty by two forty pixels resolutions. और ये स्मार्ट वॉच आता है one twenty plus sports modes के साथ और इसमें आपको ए आई वॉइस असिस्टेंट वाला फीचर भी देखने को मिलता है। इसमें आपको S P O two monitoring, heart rate monitoring, sleep monitoring, camera, drink water reminder जैसे कई अन्य हेल्पफुल फीचर्स देखने को मिलते हैं। ये स्मार्ट वॉच चार्ज होने में तीन घंटा लेती है फुल चार्ज होने में, और फुल चार्ज होने पर ये स्मार्ट वॉच आपको कंटिन्यूअस सेवन डेज का बैटरी लाइफ प्रोवाइड करती है without use of Bluetooth calling, और फोर डेज का कंटिन्यूअस बैटरी लाइफ प्रोवाइड करती है with use of Bluetooth calling. ये स्मार्ट वॉच आई ओ एस और एंड्रॉयड डिवाइसेस के साथ कॉम्पिटेबल है। इसकी वाटरप्रूफ रेटिंग है I P sixty seven, यानी कि ये स्मार्ट वॉच वाटर रेजिस्टेंट है, हंड्रेड परसेंट वाटरप्रूफ नहीं है। इसे आप स्विमिंग के दौरान यूज़ नहीं कर सकते हैं और ना ही इसे आप भारी बारिश में यूज़ कर सकते हैं। इसे आप सिर्फ हल्की बारिश में यूज़ कर सकते हैं और इस पर अगर थोड़ी बहुत पानी की छींटें पड़ती हैं तो ये स्मार्ट वॉच रेजिस्ट कर लेगा। इस स्मार्ट वॉच में आपको कॉलिंग का फीचर देखने को मिलता है क्योंकि इसमें आपको इनबिल्ट माइक और स्पीकर ये दोनों भी चीज़ें देखने को मिलती है। ब्रांड आपको इस स्मार्ट वॉच पर एक साल की वारंटी प्रोवाइड करता है और इसके साथ आपको यूज़र मैनुअल, मैग्नेटिक चार्जर और वारंटी कार्ड ये सभी एक्सेसरीज मिलती हैं। और ये स्मार्ट वॉच आपको सिर्फ पंद्रह सौ रुपये के आसपास मिलता है। इसका सिर्फ एक ही ड्रॉबैक है और वो ये है कि ये smart watch hundred percent waterproof नहीं है। आप इसे डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। इसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So here we go. On number one मैंने रखा है Beat X P Marv Neo smart watch को, जिसमें आपको वन पॉइंट एट फाइव इंचेस का एच डी लार्ज डिस्प्ले देखने को मिलता है। ये स्मार्ट वॉच आता है सिक्सटी प्लस स्पोर्ट्स मोड्स के साथ और इसे फुल चार्ज होने में दो घंटे लगते हैं और फुल चार्ज होने पर ये स्मार्ट वॉच आपको कंटिन्यूसली सेवन डेज का बैटरी लाइफ प्रोवाइड करती है without use of Bluetooth calling. और अगर आप इसमें कंटिन्यूसली ब्लूटूथ कॉलिंग यूज़ करते हैं तो ये स्मार्ट वॉच आपको कंटिन्यूसली दो दिन का बैटरी लाइफ प्रोवाइड करता है।
इस स्मार्ट वॉच में आपको heart rate monitoring, sleep monitoring, S P O two monitoring, calorie count, B P monitor, camera जैसे हेल्पफुल फीचर्स देखने को मिलते हैं। इसमें आपको ए आई वॉइस असिस्टेंट वाला फीचर देखने को मिलता है। ये स्मार्ट वॉच आता है इनबिल्ट स्पीकर एंड माइक्रोफोन के साथ, जिसकी वजह से आप इसमें ब्लूटूथ कॉलिंग कर सकते हैं और नॉर्मल कॉलिंग भी कर सकते हैं। इसकी वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग है I P sixty eight, यानी कि ये smart watch hundred percent waterproof है। आप इसे स्विमिंग के दौरान और हेवी रेन में डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। ये smart watch I O S and Android दोनों डिवाइसेस के साथ कॉम्पिटेबल है। इसके साथ आपको charging cable, charger, user manual और वारंटी कार्ड, ये सभी एक्सेसरीज मिलती हैं और ब्रांड आपको इस स्मार्ट वॉच पर एक साल की वारंटी प्रोवाइड करता है। इसका ब्लूटूथ वर्जन है फाइव पॉइंट वन और ये स्मार्ट वॉच आपको चौदह सौ रुपये के आसपास मिलता है। इसके कोई भी ड्रॉबैक्स नहीं है और ये काफ़ी अफोर्डेबल भी है, तो आप इसके साथ डेफिनेटली विदाउट एनी हेजिटेशन जा सकते हैं। इसकी भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे top three best smart watch under fifteen hundred rupees. Thanks for watching.